Hello friends, welcome to my channel. गर्मी बहुत बढ़ रही है और हम सभी लोग कुछ ना कुछ रिफ्रेशिंग और ठंडा पीना चाहते हैं, तो उसके लिए आज मैं आपको बताने वाली हूँ एक बहुत ही फ़ायदेमंद और झटपट से बनने वाली एक ऐसी रेसिपी जिसे आप पूरे साल या किसी भी मौसम में बनाकर पी सकते हैं, वो है आम पना। आम पना जो हमारे शरीर को बहुत ठंडक देती है और पीने में बहुत ही टेस्टी होती है। कच्चे आम का पना बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और बनाना बहुत बहुत ही आसान है। तो चलिए आसान सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। चैनल पर न्यू है तो ढेर सारा लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही बेल आइकन पर जरूर क्लिक कीजिएगा फ्रेंड्स, ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचेगी। कच्चे आम का पना बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो कच्चे आम लिए हैं। अभी मार्केट में बहुत ही आसानी से कच्चे आम मिल रही है, जिसे हम कच्ची कैरी भी बोलते हैं। अब एक पीनर की मदद से आम का पूरा छिलका छील लेंगे। ये देखिए, मैंने दोनों कच्चे आम को अच्छे से छील लिया है। अब एक नाइफ़ की मदद से इसका सारा पल्प निकाल लेंगे इस तरीके से। जितना भी इसमें से पल्प निकल जाए उतना पल्प आप निकाल लीजिए। आप चाहे तो इसके छोटे-छोटे टुकड़ों में भी कर सकते हैं। तो यहाँ इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़ों में मैंने कच्चे आम को कट कर लिया है। आपको भी इसी तरीके से छोटे-छोटे टुकड़ों में कर लेना है। अब गैस पर एक बर्तन या भिगोना चढ़ाइए और इसमें हम सारे कच्चे आम के पीसेस को डाल देंगे। अब इसमें हम एक गिलास के लगभग पानी डालेंगे। अब लिड लगाकर मीडियम फ्लेम पर लगभग चार से पाँच मिनट के लिए इसी तरह से पकने देंगे। तो इसी तरह से लो टू मीडियम फ्लेम पर इसको पकने देते हैं। जब तक कि सारे पीसेस नरम ना हो जाए तब तक इसको हम पकाएंगे। तो लगभग चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। तो अब यहाँ देखिए, सभी कच्चे आम के पीसेस को हमने बॉईल होने दिए थे, वो बिल्कुल नरम हो गए हैं। आप देख सकते हैं बिल्कुल टूट रहे हैं, एकदम परफेक्ट। तो आप यहाँ गैस को बंद कर दीजिए और आप इसी तरीके से थोड़ी देर ठंड होने दीजिए। तो अब यहाँ गैस को बंद कर देंगे। तो यहाँ हमारे सारे आम के पीसेस जो है वो ठंड हो चुके हैं। अब यहाँ आप लीजिए ग्राइंडिंग जार और इसमें हम बॉईल किए हुए आम के पल्प को डाल देंगे। याद रखिए, बिल्कुल भी गर्म पल्प को नहीं डालिएगा, वरना जब आप इसको पीसेंगे तो इसका ढक्कन उड़ने का खतरा रहता है और उससे आपका किचन पूरा गंदा हो जाएगा। इसीलिए ये ठंडा हो जाने पर इसके बाद इसे ग्राइंडिंग जार में डालकर इसको पीसे। अब इसमें हम डालेंगे एक कप चीनी, यानी कि 100 ग्राम मैं चीनी ले रही हूँ। चीनी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक छोटी चम्मच काला नमक। काला नमक डाइजेशन में बहुत फ़ायदा करता है और आम पन्ना में ये बहुत ही स्वादिष्ट लगता है, तो इसे आप ज़रूर डालें। और मैं इसमें डालूंगी एक चम्मच सफ़ेद नमक, ये नॉर्मल वाली है।
अब मैं इसमें डाल रही हूँ कुछ फ्रेश पुदीने के पत्ते, हरा पुदीना है और लगभग 10 से 15 पुदीने के पत्ते लिए हैं, धोकर इसमें डाल देंगे। बहुत ही tasty लगती है पुदीने की पत्ती से आम पना और पुदीना की पत्तियाँ ठंडक भी देती है गर्मियों में। और आधी छोटी चम्मच भुनी हुई जीरा का पाउडर डालेंगे। अब इसमें लीड लगाकर इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल अच्छे तरीके से आम के पल्प को सभी चीज़ों के साथ अच्छे से पीस लिया है। इतना अमेजिंग खुशबू आ रही है कि मैं बता नहीं सकती, बहुत ही बढ़िया खुशबू। एकदम अभी मन कर रहा है आम पन्ना पीने का। तो हमारा आम का पल्प का पेस्ट बिल्कुल अच्छे से तैयार हो चुका है, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे आप एक बाउल ले लीजिए। अब आप लीजिए एक छन्नी और छन्नी में ये आम के पल्प को डालकर अच्छे से छान लीजिए। या फिर आप चाहे तो इसे डायरेक्टली पल्प के पेस्ट को इस बाउल में डाल सकते हैं। छन्ने से क्या होता है, इसमें जो भी मोटा मोटा होगा वो ऊपर आ जाएगा। लेकिन हमने इसे बिल्कुल फाइन पेस्ट तैयार किया है, इसीलिए मैंने इसे डायरेक्टली बाउल में डाल दिया है। आपको दोनों में से जो सुविधा लगे वो आप कर सकते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया हमारा आम पना एकदम गाढ़ा तैयार हुआ है। आप इसको एक जार में भर करके एक हफ्ते के लिए इसी तरह से फ्रिज में रख सकते हैं। और जब भी इसको पीना हो तो तीन से चार गिलास में पल्प डालिए और आप डालिए एक गिलास पानी और बर्फ़ की क्यूब डालकर इसका आम पना तैयार कर लीजिए। और अगर आपको इसे दो तीन दिन में ख़त्म करना है तो अब आप इसमें डालिए लगभग एक लीटर पानी और इसमें आप डालिए आधी छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर और साथ में मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटी चम्मच जलजीरा पाउडर। अगर आप लाइक करें तो डालें, नहीं तो आप स्किप कर सकते हैं, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। पानी के साथ इन सबको चलाते हुए अच्छे से मिला लीजिए। आम पना की बहुत ही अच्छी इसमें से खुशबू आ रही है। एकदम ठंडक देने वाला क्विक आम पना बिल्कुल तैयार है। कच्चे आम का पना बच्चों को बहुत ही पसंद आता है और गर्मियों में बहुत ही हेल्दी भी होता है। तो इसे आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो ये हमारा आम पना है बिल्कुल तैयार। तो अब चलिए इसको हम सर्व कर लेते हैं। और हम लेते हैं दो गिलास और उसमें हम डालेंगे दो आइस क्यूब। तो अब इस गिलास में ठंडे ठंडे आम पना को सर्व कर लेते हैं। ये लीजिए फ्रेंड्स, बिल्कुल तैयार है हमारी ठंडी ठंडी aam panna ki recipe, वो भी दो कच्चे आमों से। इसे आप आसानी से बना सकते हैं। ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स इस रेसिपी को देखकर। इसे बनाना जितना आसान है उतना पीने में बहुत ही अमेजिंग लगती है।
इसे आप कभी भी किसी भी मौसम में बनाकर पी सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही लाजवाब लगती है। तो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स कि आज की aam panna की recipe आपको पसंद आई होगी। तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर से ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स, और साथ में सब्सक्राइब का बटन क्लिक करके बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचेगी। और अपने सभी फ्रेंड्स फैमिली में ये वीडियो ज़रूर से ज़रूर शेयर कीजिएगा। फ्रेंड्स तो मिलते हैं एक ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी के साथ।